नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 22 मई 2024 दिन बुधवार, वैशाख मास चल रहा है, शुक्ल पक्ष है, चतुर्दशी तिथि रहेगी शाम को छः बजकर सैंतालीस मिनट तक, फिर पूर्णिमा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। स्वाति नक्षत्र रहेगा सुबह सात बजकर सैंतालीस मिनट तक, फिर विशाखा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा तुला राशि में गोचर कर रहे हैं। भगवान सूर्य वृष राशि में विराजमान हैं। आज विजय मुहूर्त का समय होगा दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट से दोपहर तीन बजकर तीस मिनट तक। राहु काल का समय होगा दोपहर बारह बजकर अट्ठारह मिनट से दोपहर दो बजकर एक मिनट तक। दिशा शूल है उत्तर दिशा। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वालों के लिए धन लाभ का योग है। आपका पराक्रम बढ़ेगा। प्रॉपर्टी खरीदने का योग बन रहा है। काम में सफलता मिलेगी। संतान की तरफ ध्यान दें। व्यापार में उन्नति का समय है। जरूरी टिप, कम बोले। शुभ रंग सफेद। उपाय, भगवान गणेश की आरती करें। वृष राशि, आपका सम्मान और बढ़ेगा। वाणी का प्रयोग सोच समझ कर करें। मित्रों की मदद से काम बनेंगे। विदेश से शुभ समाचार मिलेगा। यात्रा से लाभ होगा। व्यापार में लाभ का योग आपके लिए बन रहा है। जरूरी टिप, ईगो से बचें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। मिथुन राशि, भाग्य का साथ मिलेगा। मेहनत को बढ़ाने का समय है। यात्रा से लाभ का योग बन रहा है। धन लाभ होगा। नौकरी में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। कारोबार में तरक्की होगी। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग गोल्डन। उपाय, चींटियों को आटा खिलाएं। कर्क राशि, क्रिएटिव कार्यों में सफलता मिलेगी। आप अपने खर्चों को कंट्रोल करें। अचानक धन की प्राप्ति होगी। कॉन्फिडेंस अच्छा रहेगा। आप बड़े निर्णय ले सकते हैं। जीवन साथी के साथ मधुरता और बढ़ेगी। व्यापार में नुकसान हो सकता है। जरूरी टिप, नेगेटिव विचारों से बचें। शुभ रंग नारंगी। उपाय, किसी गरीब को एक किलो आटा दान करें। सिंह राशि, धन की स्थिति में सुधार होगा। करियर को आगे बढ़ाने का समय है। हर काम सोच समझकर करना होगा। कार्यक्षेत्र की बाधाएं दूर होंगी।
लोगों से उलझने से बचें। जो लोग बिजनेस करते हैं, व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग मरून। उपाय, भगवान गणेश की आरती करें। कन्या राशि, कार्यक्षेत्र में सफलता मिलेगी। वाणी का प्रयोग सोच समझ कर करें। नेतृत्व क्षमता और बढ़ेगी। कुछ नया करने के विचार बनेंगे। दोस्तों के साथ संबंध और मधुर मधुर होंगे, सुधरेंगे। जो लोग बिजनेस करते हैं, व्यापार में स्थिति में सुधार होगा। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग हल्का हरा। उपाय, भगवान गणेश को दूब की माला अर्पित करें। अब वक्त है आपके सवाल का। हमें सवाल मिला है सुरभि का। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 9 नवंबर 1999। जन्म का समय है रात को नौ बजकर पचास मिनट। जन्म स्थान जयपुर का है। इनका सवाल यह है कि इनकी मैरिज कब होगी। देखिए सुरभि जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर कुंडली तैयार है। आपकी मिथुन लग्न की कुंडली है और वृश्चिक राशि है। आपका जन्म अनुराधा नक्षत्र के द्वितीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी बुध की महादशा चल रही है जो अक्टूबर 2009 से शुरू हुई है और ये अक्टूबर 2026 तक चलेगी। और बुध की महादशा में शनि की अंतर्दशा फरवरी 2024 से अक्टूबर 2026 तक चलेगी। शादी कब होगी? देखिए, आपकी कुंडली के हिसाब से शादी का समय चल रहा है और कोशिश करेंगे तो आगे आने वाले समय में अभी से लेकर के अक्टूबर 2026 तक योग बना हुआ है, आपका विवाह अवश्य हो जाएगा। आप मांगलिक हैं, लेकिन परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मांगलिक लोगों के विवाह में थोड़ा सा विलंब होता है। उपाय क्या करना है? बृहस्पतिवार के दिन पीली चने की दाल जो आती है उसे एक दिन पहले भिगो लें, भीगी हुई चने की दाल, और उसमें एक पीस गुड़ रख करके गौ माता को खिलाएं। दूसरा उपाय, नियमित रूप से भगवान शिव का पूजन करें, भोलेनाथ के मंदिर जाकर जल चढ़ाएं, भोलेनाथ को पीले रंग का तिलक लगाएं, घी का दीपक जलाकर आरती करें, नमः शिवाय मंत्र का ग्यारह माला जाप करें और विवाह शीघ्र हो इसकी प्रार्थना करें। ये दो उपाय करना शुरू करिए, बहुत जल्दी आपकी शादी हो जाएगी। तो यदि आप भी सवाल पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपनी बर्थ डिटेल और सवाल लिखें, वहाँ से हम उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे।
तुला राशि, भाग्य का साथ मिलेगा। आपका मान यश और बढ़ेगा। विदेश से शुभ समाचार प्राप्त होगा। रुके हुए काम पूरे होंगे। धन प्राप्ति का योग बन रहा है। जो लोग बिजनेस करते हैं, व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, खर्चों को कंट्रोल करें। शुभ रंग केसरिया। उपाय, चींटियों को आटा खिलाएं। वृश्चिक राशि, हर काम सावधानी से करें। किसी को पैसा उधार ना दें। शत्रुओं पर विजय प्राप्त होगी। काम में तेजी आएगी। लोगों से उलझने से बचें। व्यापार में नुकसान हो सकता है। जरूरी टिप, मतभेद से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, गौ माता को हरा चारा खिलाएं। धनु राशि, रुका हुआ पैसा प्राप्त होगा। करियर में तरक्की के लिए प्रयास बढ़ाना होगा। आपका मान सम्मान और बढ़ेगा। संतान की तरक्की होगी। कार्यक्षेत्र में आपकी जिम्मेदारियां बढ़ेंगी। व्यापार में लाभ का योग है। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग पीला। उपाय, भगवान गणेश को हरे फल अर्पित करें। मकर राशि, उधार लेन देन से बचें। कोर्ट केस में सफलता मिलेगी। परिवार में सुख बढ़ेगा। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। प्रेम के मामले में भी सफलता मिलेगी। जो लोग बिजनेस करते हैं, व्यापार में हानि हो सकती है, सावधान रहें। जरूरी टिप, गुस्से से बचें। शुभ रंग आसमानी। उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करें। कुंभ राशि, प्रॉपर्टी से संबंधित लाभ का योग है। मेहनत का अच्छा फल मिलेगा। धन लाभ के नए रास्ते खुलेंगे। अपनी बात पर अड़े ना रहें। दूसरों की बात भी अवश्य सुनें। जो लोग बिजनेस करते हैं कुंभ राशि वाले, व्यापार में तरक्की का योग है। जरूरी टिप, कम बोलें। शुभ रंग हरा। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। मीन राशि, आपका सम्मान और बढ़ेगा। आपके काम की लोग तारीफ करेंगे।
धन लाभ होगा, रिश्तेदारों से दूरी बनेगी। व्यापार में लाभ का योग मीन राशि वालों के लिए बन रहा है। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग हल्का लाल। उपाय, गायत्री मंत्र का 108 बार जाप करें। राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। जिन लोगों का आज जन्मदिन है उन्हें जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। आपका आने वाला समय शुभ हो। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।